बच्चों में behavioral, cognitive और emotional changes देखने को मिलते हैं, खास कर छोटे बच्चों में ऐसे में इनके इलाज के कई तरीके होते हैं, जिसमें से एक है rehabilitation therapy, जो की आज के समय में काफी जाना माना हो चुका है नमश्कार, आज हमारे साथ विजनौर से धन्वंत्री चाइल रिहाब सेंटर के डायरेक्टर डॉक्टर उमर नाजिर जोड़ रहे हैं डॉक्टर उमर एक senior pediatric rehabilitation therapist है, जिन्होंने 30,000 से ज़्यादा बच्चों का इलाज therapy से किया है स्वागत करते हैं, बहुत-बहुत स्वागत है sir आपका थेंक्यू तुसे rehabilitation या rehab भी कहते हैं इसको, क्या होता है यह क्या process होता है इसका rehabilitation यह setup therapies होता है complete procedure होता है एक बच्चे को या एक adult को normalize करने में इसको day to day life में कैसे हम normalize करेंगे इसको day to day skills कैसे हम useful और functional करेंगे उसके लिए जो complete चाहे वो therapies हो, चाहे वो mental counseling हो, चाहे वो treatment का कोई procedure हो यह complete setup procedure होता है इसको हम rehabilitation बोलता है